आयोध्या जी के सभी लोगों को मेरा प्रणाम आज पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ 22 जनवरी के अईतिहासिक छण का इंतजार कर रही है ऐसे में आयोध्या वासियों में ये उत्सा ये उमंग बहुत स्वाभाविक है भारत की मिट्टी के कंकां और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उत्नाही उत्सुक हूँ हम सभी का ये उत्सा ये उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नगर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सडक पर उतराई हो इस प्यार इस आशिरवात के लिए मैं आप सभी का रजय सा आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ बोलिये सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की उत्तर प्रदेश की गवणनर आनंदि बेन पतेल यहां के लोकपुय मुख मंत्री योगी आदित्यनाच जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी जोतिर आदित्य जी अश्वीदी वैश्णव जी B.K.C. जी उत्तर प्रदेश के डेपुटी सियम केश्व प्रसाद मौर्य जी ब्रिजेश पाठक जी यूपी सरकार के अन्य मंत्री गण सभी साउसद और विदाय गण और विशाल संख्य में आए मेरे परिवार जनो देश के इतिहास में 30 दिसंबर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभात चंद्र बोज ने अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था आजादी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजादी के अमरित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्सिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान तो अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहाँ पंदरा हजार करोड रुपे से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे कोरोना जैसी वैस्विक महामारी के बीच ये कारिय अयोध्यावासियों के अथक परिस्रम का परणाम है मैं सभी अयोध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा हमारी विरासत हमें प्रेरा देती है हमें सही मार्ग दिखाती है इसलिए आज का भारत पुरातन और नूतन दोनों को आत्मसाथ करते हुए आगे बढ़ रहा है एक समय था जब यहीं आयोध्या में राम लला टेंट में बिराजमान थे आज पक्का घर सिर्फ राम लला कोई नहीं बल्कि पक्का घर देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है आज भारत अपने तिर्थों को भी समार रहा है तो वहीं डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी हमारा देश चाया हुआ है आज भारत काशी विश्वनाद धाम के पनन निर्मार के साथ ही देश में तीस हजार से जादा पंचय भवन भी बनवा रहा है आज देश में सिपकेदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है बलकि 315 से जादा नए मेडिकल कॉलेग भी बने है आज देश में महाकाल महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है बलकि हर गर जल पहुचाने के लिए पानी की दो लाग से जादा तंकिया भी बनवाई है हम चान, सूरट और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहे तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे है आज के भारत का मिजाज यहाँ आयोध्या में स्पष्ट दिखता है आज यहाँ प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिल बाद यहाँ परंपरा का उत्सव भी होगा आज यहाँ विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहाँ विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है यही तो भारत है विकास और विरासत की यही साजा ताकत भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी मेरे परिवार जिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खोद महर्शी वालमी की जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्भीतो जनपदो महान निविष्ट सर्यू तिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमीज बताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्यवान से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका वैभव भी सिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आधुनिक तांग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बलकि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्यान दिशा देने वाली है अयोध्यान में स्री राम का भव्य मंदिर बनने के बाद यहां आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते विए हमारी सरकार अयोध्यान में हजारों करोड रुप्यों के विकास कारिय करा रही है अयोध्यान को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्यान में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए फुटपात बन रहे हैं आज अयोध्यान में नए फ्लाइवर बन रहे हैं नए पूल बन रहे हैं अयोध्यान को आसपास के जीलों से जोडने के लिए भी यातायात के साधनों को सुदारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एर्पोर्ट और अयोध्या धाम रेल्वेय स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुशी है कि आयोध्या एर्पोर्ट का नाम महर्ची वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्ची वालमिकी ने हमें रामायन के माद्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्ची वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुम्रे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी है संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्ची वालमिकी जी के नाम पर अयोध्या धाम एर्पोर्ट का नाम इस एर्पोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्ची वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्ची वालमिकी इंटरनेशनल एर्पोर्ट आयोध्या राम हमें दिव्य भग्य नव्या राम मंदिर से जोड़ेगा जो यह नया एर्पोर्ट बना है उसकी छमता हर साल दस लाक आत्रियों को दस लाक आत्रियों को सेवा करने की छमता है जब इस एर्पोर्ट के दूसरे तरव का काम भी पुरा हो जाएगा तो महरत्य वाल में की इंटरनेशला एर्पोर्ट पर हर साल साथ लाक आत्रियों को अभी अयोध्यादाम रेलवे स्टेशन पर हर रोज 10-15,000 लोगों को उनकी सेवा करने की छमता है स्टेशन का पूरा विकात होने के बाद अयोध्यादाम रेलवे स्टेशन पर हर रोज साथ हजार लोग आजा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेलिवे स्टेशनों के अलावा आज यहाँ अने पथों का मारगों का भी लोकारपन हुआ है रामपत बक्तीपत धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोध्या में आज ही कार पार्किंग स्थलों का लोकारपन किया गया है नए मेडिकल कॉलेज से हाँ आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पित है सर्यू जी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगिस कर चोक हो या राम कतास्तल यह अयोद्या की पहतान बढ़ा रहे है अयोद्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बढ़ाएगी विकास के इनकारियों से अयोद्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बनेंगे इस से यहां के टेक्सी वाले रिक्साँ वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल बेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे-मोटे दुकानदार भाई सभी की आय बढ़ेगी मेरे परिवार जनो आज यहां आदुनिक रेलिवे के निर्मार की तरफ एक और बड़ा कदम देश ले उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आदुनिक ट्रेन बेच को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की ये त्री शक्ती भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुसी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन अयोद्या से गुजर रही है बिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन बिल्ली यूपी बिहार के लोगों की आत्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए बग्व राम मंदिर में विराजने जा रहे हैं राम लला के दर्शन को और सुगम बनाएगी यह आतुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन विशेज रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोश्वामी तुलसिदाजी ने कहा है परहित सरीस धर्म नहीं भाई पर पीडा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और करतव्य नहीं है आदुनिक अमरत भारत्रे ने गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अकसर लंबी दुरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आमद्ली नहीं है वे भी आदुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीमा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राज्य की पहली अमरत भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरत भारत ट्रेनों की बधाई दिऊंगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोडने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमिका निभा रही है देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन काशी के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेने चल रही है काशी, वैश्णो देवी के लिए कटरा, उज्जेइन, पुषकर, तिरुपती, शिरिडी, अमरिसर, मदुरई, आस्था के ऐसे हर बड़े केंद्रों को बंदे भारत जोड रही है इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनन्द विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अमरिसर से दिल्ली, कोईमटूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शैरों की बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू हुई है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मनिर्भर भारत का गर्व भी है बहुत ही कम समय में बंदले भारत से डेड़ करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके हैं विशेश तोर पर यूआ पीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्राओं का अपना महत्वर रहा है अपना गवरवशाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामेश्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा सागर की यात्रा द्वारका दिश से जगनाजपुरी की यात्रा द्वादर्स जोतिलिंग की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मांसरवर यात्रा कावड यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कौने कौने में कोई ने कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जूडते रहते हैं तमिल्नाडु में भी कई यात्राएं प्रसिद्ध है सिवस्थल पाद यात्री रई मुरुगनंकु कावडी यात्री रई वैश्णव तिरुपपदी यात्री रई अस्मन तिरुत्तल यात्री रई केरला में सबरी माला यात्रा हो आंद्र तेलंगना में मेदाराम में समक्का और सरक्का की यात्रा हो नागोबा यात्रा इनमें लाखों की संक्या में स्रद्दालू जूडते हैं यहां बहुत कम लोगों को पता होगा कि केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्ष्मर और सत्तु के दाम की भी यात्रा होती है ये यात्रा नालंबम यात्रा के नाम से जानी जाती है इसके अलाबा देश पे कितनी ही परिक्रमाएं भी जानी रही है गोवर्दन परिक्रमा पंचकोशी परिक्रमा चोराशी कोशी परिक्रमा ऐसी यात्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती जुड़ाओं और मजबूत होता है बहुत दर्में भगवान बुद्ध से जुड़े स्थलों गया लुम्बिनी कपील वस्तू सारनाद कुशी नगर की यात्राएं होती है राजगीर बिहार में बुद्ध यनुयाईयों की परिक्रमा होती है जैन धर्मे में पावागर, समेच सिकरजी, पालितना, कहिलाज की यात्रा हो सीखों के लिए पंच तक्त यात्रा और गुरुदाम यात्रा हो अरुनाचल प्रदेश में नौर्दिस्टे पर्षुराम कुण की विशाल यात्रा हो इनमें साविल होने के लिए स्रद्धालूपुरी आस्ता के साथ जूडते है देश बन में सद्यों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंतजाम भी किये जाते है अब आयोध्या में हो रहे ये निर्मान कारिय यहां आने वाले हर रामवक्त के लिए आयोध्या धाम की यात्रा को बगवान के दर्षन को और आसान बनाएंगे साथियों ये एतिहासिक छान बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पूरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रार्थना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रार्थना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रार्थना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम बिराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वासियों से एक करवद्द प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साथ्षी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्र है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी फुरवक कारकम हो जाने के बाद तेश तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्याने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार किये और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि किर्पा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान अयो द्याका नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाद जन्रवरी को यहां पहुंचने के लिए भीड़भार करने से आप बचिये ताकि यहां जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट है हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी मेहनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूँ कि 22 को यहाँ पहुंचने का प्रयास हम न करें कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथियों आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिजियों के लिए तैयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे लाखों की तादाद में लोग आने वाजे हैं अपनी अपनी सुविदा से आएंगे को एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकिन लाखों लोग आएंगे और ये सिल्सिला अब अनंतकाल तक चलेगा अनंतकाल तक चलेगा इसलिए अयोध्यावासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है और ये संकल्प है अयोध्यावासियों को बारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्यावासियों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्थ छेत्रों और मंदिरों से अपना आगरद हो रहाँँगा देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है वद्य राम मंदिर के दिनबार के निमित्त एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संकरांती के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तीरतस्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भियान चलाया जाना चाहिए हर मंदिर हिंदुस्तान के हर कोने में हमें उसकी सफाई का भियान मकर संकरांती 14 जनवरी से 22 जनवरी तार हमें चलाना चाहिए प्रभु राम पुरे देश के है और प्रभु राम ती जवा रहे है तो हमारा एक भी मंदीर हमारा एक भी तिर्टक्षेत्रा उसक्याव और उसके परिशर के इलाके का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए गंदगी नहीं हो चाहिए साथियों अब से कुछ देर पहले मुझे अयोध्यान नंगरी में ही एक और सवभाग्य प्राप्त हुआ है आज मुझे खुसी है यह बताते हुए कि उजवला गैस कनेक्शन की दस करोड़ भी लाबारती बहन के गर मुझे जांकर के चाई पिने का मोका विला जब एक मैं दोजार सोला को हमने यूपी के बलिया से उजवला योजना शुरू की थी तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था ये योजना सफलता की इस उंचाई पर पहुचेगी इस योजना ने करोड़ों परिवारों का करोड़ों माता और बहनों का जीवन हमेशा के लिए बदल दिया है उन्हें लकड़ी के दुए से मुक्ति दिलाई है साथियों हमारे देश में गैस कनेक्शन देने का काम साथ सत्तर साल पहले शुरू किया गया था शाथ एने छे साथ दसक पहले लेकिन 2014 तक हालत ये थी कि पतास पचपन साल में सिरफ 14 करोड गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे याने पांच दसक में 14 करोड जबकि हमारी सरकार ने एक दसक में 18 करोड नए गैस कनेक्शन दिये है और इस 18 करोड में 10 करोड गैस कनेक्शन मुक्त में दिये गए हैं उजवला योजना के तहट दिये गए हैं जब गरीब की सेवा की भावना हो जब नियत नेक हो तो इसी तरह से काम होता है इसी तरह के नतीजे मिलते हैं आज कल कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है मोदी की गारंटी में इतनी ताकत इसलिए है क्योंकि मोदी जो कहता है वो करके ले के लिए जीवन खपा देता है मोदी की गारंटी पराज देश को इसलिए भरोसा है क्योंकि मोदी जो गारंटी देता है उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है ये अयोध्या नगरी भी तो इसकी साक्षी है और मैं आज अयोध्या के लोगों को फिर से मिस्वाद दूँगा कि इस पवित्र धाम के विकास में हम कोई कोड कसर बाकी नहीं चोड़ेंगे श्री राम हम सभी पर आशिरवाद रखे इसी कामरा के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ प्रभु स्री राम के चरुड़ों में प्रडाम करता हूँ और आप सब को विकास कारियों की बहदाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये सियावर राम चंद्र की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बारत मातनेवार